हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक न्यू प्रोडक्ट के बारे में जिसका नाम है Dexorange syrup. इसके use, benefit, ingredient, side effect और प्रिकॉशन। दोस्तों शुरू करते हैं Dexorange syrup के बेनिफिट। Dexorange syrup पोषक तत्वों की खुराक नामक दवाओं के समूह से संबंधित है, जिसका उपयोग पोषक तत्वों की कमी और आयरन की कमी, एनीमिया और फोलिक एसिड की कमी के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। पोषण की कमी तब होती है जब शरीर भोजन से पर्याप्त पोषक तत्वों को अवशोषित या प्राप्त नहीं करता। शरीर के विकास और रोगों की रोकथाम के लिए विटामिन और खनिज आवश्यक है। अब जान लेते हैं दोस्तों Dexorange syrup के ingredient. Dexorange syrup तीन सप्लीमेंट का संयोजन है, साइनोकोबालामिन, फेरिक अमोनियम साइट्रेट और फोलिक एसिड। साइनोकोबालामिन वृद्धि, कोशिका उत्पादन, प्रोटीन और ऊतक संश्लेषण के लिए आवश्यक है। फेरिक अमोनियम साइट्रेट आयरन के स्रोत के रूप में कार्य करता है, जो पूरे शरीर में ऑक्सीजन के परिवहन और लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन में मदद करता है। फोलिक एसिड विभिन्न शारीरिक कार्यों के लिए आवश्यक है, जैसे कि लाल रक्त कोशिकाओं का उत्पादन, वृद्धि और विकास। Dexorange syrup साथ में पोषक तत्वों की कमी को दूर करने में मदद करता है। Dexorange syrup निर्धा-, निर्धारित अनुसार ले। आपको सलाह दी जाती है कि जब तक आपको आपके डॉक्टर ने इसे आपके लिए निर्धारित किया है तब तक आपकी चिकित्सा स्थिति के आधार पर Dexorange syrup ले। कुछ मामलों में आपको कुछ सामान्य Side effects जैसे पेट खराब होना, कब्ज होना, दस्त होना, मितली और उल्टी का अनुभव हो सकता है। इनमें से अधिकांश Side effects को चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है और समय के साथ धीरे-धीरे हल हो जाएंगे। हालांकि आपको सलाह दी जाती है कि यदि आप इन Side effects का लगातार अनुभव करते हैं तो अपने डॉक्टर से बात करें। Dexorange syrup शुरू करने से पहले अगर आप डॉक्टर के पर्चे के बिना प्रिस्क्रिप्शन वाली दवाओं या हर्बल उत्पादकों का सेवन कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। यदि आप Dexorange syrup या इसके निष्क्रिय घटकों से एलर्जी के लिए जाने जाते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर को सूचित करें। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो Dexorange syrup लेने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श करें। Dexorange syrup बच्चों को तब तक नहीं दिया जाना चाहिए जब तक कि डॉक्टर द्वारा निर्धारित न किया जाए। यह अज्ञात है कि शराब Dexorange syrup के साथ परस्पर क्रिया करती है, इसलिए कृपया एक डॉक्टर से परामर्श लें। अब जान लेते हैं दोस्तों Dexorange syrup के यूज़। भोजन के साथ या भोजन के बिना Dexorange syrup ले। पैक द्वारा प्रदान किए गए मापने वाले कप का उपयोग करके Dexorange syrup की आवश्यक खुराक मात्रा ले। प्रत्येक उपयोग से पहले बोतल को अच्छी तरह हिलाएं। आपकी चिकित्सा स्थिति के आधार पर आपका डॉक्टर तय करेगा कि आपको कितने समय तक Dexorange syrup लेने की आवश्यकता है। अब जान लेते हैं दोस्तों Dexorange सिरप के कॉमन Side effects. पेट खराब हो सकता है, कब्ज हो सकता है, जी में चल सकता है, उल्टी हो सकती है, ये इसके कॉमन Side effects. अब जान लेते हैं दोस्तों Dexorange syrup के precaution. Dexorange syrup डॉक्टर की सलाह के बगैर यूज़ ना करें। जानकारी अच्छी लगी हो चैनल सब्सक्राइब करें।